जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। क्या हुआ है ना यार, जब से कोविड लगा है ना तब से ओटीटी प्लेटफॉर्म काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए हैं और ओटीटी प्लेटफॉर्म्स के बढ़ जाने के कारण हुआ यह है कि हमें मूवीज़ देखने के लिए अधिकतर थिएटर तक नहीं जाना पड़ता, क्योंकि कुछ मेकर्स को पता होता है कि उनकी movie थिएटर लायक है नहीं और थिएटर में रिलीज करेंगे तो औंधे मुँह गिरेगी अलग, और जो नेगेटिव पब्लिसिटी होगी वो अलग, और उसके बाद जो मजाक उड़ेगा वो अलग। तो ऐसे में कई सारी मूवीज़ हैं जो कि पिछले कुछ समय में थिएटर्स के बजाय ओटीटी पर रिलीज़ करना ही सही माना गया, क्योंकि ओटीटी पर क्या होता है ना, इंसान एक बार घर में पड़े पड़े movie फिर भी देख लेता है, पर थिएटर जाने के सर फोड़ने लायक तो आजकल ऑडियंस बची नहीं है। मतलब ऑडियंस समझदार हो चुकी है और हॉलीवुड कंटेंट को बहुत अच्छे से पहचान भी गई है कि भैया बाहर वाले कैसा भी बनाए पर बॉलीवुड से तो बेहतर ही बनाते हैं। अभी कुछ दिनों पहले डिज्नी प्लस hotstar के ऊपर bhoot police रिलीज हुई। वैसे तो जैसा कि नाम से पता चल रहा था और जो इसमें किरदार लिए गए हैं, यामी गौतम, जैकलिन फर्नांडिस जिनको कि हिंदी सही से बोलना नहीं आती, Arjun Kapoor जिनको कि एक्टिंग सही से करना नहीं आती, Saif Ali Khan जो कि पूरे टाइम एक फेक एक्सेंट को सही जताने में लगे रहते हैं। मुझे समझ में नहीं आता कि तो ये इंडियन इंडिया के जो सिनेमा मेकर्स होते हैं, ये लोग एक ऐसी एक्सेंट को जो कि जो एक्टर्स होते हैं वो सही से प्ले भी नहीं कर पा रहे हैं, उनके ऊपर क्यों ज़बरदस्ती थोपा जाता है। मतलब उनको सुन के आप कन्विंस कम होते हो और आप हंसते ज़्यादा हो। और ये हंसी कॉमेडी के कारण नहीं होती कि अरे क्या कॉमेडी कर रहा है, वो कॉमेडी के कारण नहीं होती, वो आपकी बेवकूफ़ी के कारण होती है। और ये movie भी कुछ ऐसी ही बन के आई है, मतलब जाना था जापान पहुंच गए, चीन समझ गए ना, कुछ उस तरह की कहानी ये निकलकर सामने आई है। मूवीज़ बहुत कम ऐसी आज की डेट में बनती हैं जो कि दर्शकों को पूरी अवधि के लिए अपने साथ बांध सकें। अपनी पूरी अवधि में बांध कर रखने वाली फिल्म बस अब कभी-कभी ही बनती हैं। और कई बार एक अच्छी सोच, एक अच्छा डायरेक्टर और एक अच्छा फिल्म संपादक मिलकर भी इसलिए दर्शकों को आखिर तक बांध नहीं पाते क्योंकि फिल्म की जो मेन कहानी होती है ना, उसको जिस प्रकार से बुना गया होता है वैसी वो पर्दे पर उतर नहीं पाती। अगर हम वेस्टर्न कंट्रीज़ की बात करें तो घोस्ट बस्टर्स की एक अलग ही थीम पर मूवीज़ बनती हैं। शैतानी शक्तियों को तलाश कर उन्हें मुक्त करने पर तमाम फिल्में वहां ऑलरेडी बन चुकी हैं और bhoot police इसी विचार का देसी संस्करण या अपना कॉमन एडिटिंग मान सकते हैं। और इस संस्करण को बनाने में पांच लेखकों का दिमाग भी लगा है। अब आप खुद ही सोच सकते हैं कि इसके पीछे कितनी ज़्यादा मेहनत करी गई। फिल्म bhoot police की कहानी शायद राजकुमार राव और श्रद्धा कपूर की फिल्म स्त्री के बाद ही सोची गई होगी। राज निदिमोरू और कृष्णा दासरी कोथापल्ली, कृष्णा डी के के ने सुमित अरोड़ा के साथ मिलकर हिंदी सिनेमा में फिल्म स्त्री के जरिए हिंदी सिनेमा को कमोबेश एक नई श्रेणी के करीब लाने की सफल कोशिश करी थी। उसके बाद से हॉरर कॉमेडी बनाने के पीछे तमाम निर्माता और भी लगे, लेकिन स्त्री जैसी असर लाने में कोई भी मतलब सफल नहीं हो सका। फिल्म bhoot police में चाचा भतीजा जैसे दिखने वाले दो भाई और दोनों भूत पकड़ने निकल पड़ते हैं। मतलब इसमें ट्विस्ट बस ये है कि एक इस काम को गंभीरता से लेता है और दूसरा मजाक में, वो गुड कॉप बैड कॉप वाला थीम जो रहता है वैसा ही। फिल्म हर विभाग में पूरी ईमानदारी से काम किया गया है। हाँ, टिप्स म्यूजिक कंपनी की फिल्म होने के चलते इसमें एक दो हॉन्टिंग सॉन्ग्स की उम्मीद लगाए बैठे दर्शकों को जरूर निराशा हुई होगी। उलट बाबा अपने ज़माने के चर्चित तांत्रिक रहे। पीलीभीत के नंबर वाली गाड़ी में उनके बेटे चिरौंजी और विभूति उनकी विरासत के सहारे रोजी रोटी कमा रहे हैं। नेपोटिज्म का एंगल भी फिल्म में घुसा दिया गया है और गो के चंडगी गो कहाँ मतलब कहते हुए पूरी movie में दिखाई देते हैं। कहानी शुरू होती है उलट बाबा एंड सन्स के ढोंग के जरिए पैसा कमाने से लेकर और पहुंचती है जहां असल में उनको एक प्रेतात्मा से सामना करना पड़ता है। जाहिर सी बात है, मुंबईया फिल्म की कहानी में दो हीरो हैं, दो दो हीरोइन हैं, मतलब भाई जितने हीरो इतने हीरोइन लाजमी है ना। इसके लिए यामी गौतम और जैकलिन फर्नांडिस को रखा गया है। इन दोनों को एक चाय बागान विरासत में मिला है और यहाँ भी एक को विरासत से दिल से लगाव है और दूसरी को लंदन जाकर बसना है और एक बियर बार खोलना है। कहानी रफ्तार में चाय बागान आकर ही आनी शुरू होती है। शुरू की अफरा तफरी टाइम पास दृश्यों को और फिल्म की लंबाई बढ़ाने के लिए डाली गई है। मतलब आप ऐसा समझ सकते हैं कि बस बनाना था तो बना दिया। पटकथा के स्तर पर हम बात करें तो ये बेहद कमज़ोर फिल्म bhoot police में ऐसा कुछ नहीं है जो आपको पह, आपने पहले कभी भी ना देखा। Saif Ali Khan को देखकर यूँ लगता है कि वो एक अभिनेता के तौर पर कुछ बेहतर करने की सारी कोशिशें छोड़ चुके हैं। उनके चेहरे के भाव सीन के हिसाब से पहले से सेट रहते हैं। उनके चौंकने की, मतलब कुछ भी करने की या फिर जैसे मजाक को ही अगर हम ले लें, इन सभी की जो भाव भंगिमाएँ होती हैं ना वो लगभग लगभग सेम ही होती हैं। हर फिल्म में वो उन्हें ही दोहराते हैं। Arjun Kapoor फिल्म में अली फजल की जगह लाए गए हैं और कोई ख़ास करिश्मा फिल्म में वो करते दिखाई देते नहीं हैं। किरदार के हिसाब से उन्हें थोड़ा भी गंभीर रहने की ज़रूरत थी, लेकिन वो हो नहीं पाए। लेकिन और सबसे बड़ी बात, उनके संवाद उनके किरदार के हिसाब से बहुत ज़्यादा बनावटी भी लगते हैं। और आखिरी में वही एक्सेंट जो मैंने आपको बताई ना, वो लोगों के ऊपर फिट ही नहीं बैठ रही है। फिल्म bhoot police का एक्टिंग डिपार्टमेंट इसकी नायिकाओं और चरित्र अभिनेताओं के मामले में ही बहुत कमज़ोर है। यामी गौतम के लिए फिल्म में करने को कुछ खास नहीं है। इससे बेहतर किरदार वो अपनी पहले की फिल्मों में कर चुकी हैं। कहानी में उनके योगदान से भी काम कम हिस्सा जैकलिन फर्नांडिस का है। हिंदी वो ढंग से बोल नहीं पाती हैं, लिहाजा लेखक को बताना पड़ता है कि उनका दिल लंदन में लगा हुआ है। जावेद जाफरी के किरदार को स्थापित करने के लिए रचा गया दृश्य फिल्म का सबसे लंबा और सबसे कमजोर दृश्य है। राजपाल यादव भी इस फिल्म में असर छोड़ने में नाकाम रहे हैं। यही हाल गिरीश कुलकर्णी का है। अमित मिस्त्री को पर्दे पर देखना भावनात्मक असर छोड़ता है। हाँ, जमी लहरी ने अपना काम इस सबसे बेहतर ही किया है। भूत प्रेत वाली फिल्मों के हिसाब से फिल्म के निर्माता रमेश तौरानी ने इस पर पैसा अच्छा खासा खर्च किया। फिल्म की प्रोडक्शन वैल्यू भी इसके सितारों के हिसाब से मौजूद है। जयकृष्ण गुम्माडी ने अपनी सिनेमाटोग्राफी और प्रकाश संयोजन से फिल्म को एक अच्छे और आकर्षक चोला पहनाया है। पर्दे पर राजस्थान के रंग खिलाने और हिमाचल प्रदेश का रहस्यमयी वातावरण गढ़ने में वो कामयाब रहे और इसमें फिल्म को सबसे ज़्यादा मदद मिली है इसकी साउंड डिज़ाइन और बैकग्राउंड म्यूजिक से। इसके लिए अनिर्बन सेनगुप्ता और क्लिंटन सेरोजा की मतलब तारीफ करनी चाहिए। फिल्म का रूप, रंग, सजावट, शोर सब बढ़िया है, बस इसकी आत्मा ही इसमें मिसिंग है। जाहिर सी बात है, इतनी सारी कमजोरियों के साथ भी ये movie लोग देख रहे हैं क्योंकि लोगों के पास देखने को हाल फिलहाल में कुछ ढंग का है नहीं। पर मुझे ये movie बिल्कुल अच्छी नहीं लगी। मतलब पाँच में से मैं इसको दो स्टार भी जो दे रहा हूँ ना, वो म्यूज़िक के कारण दे रहा हूँ और जो उसमें सीन वगैरह दिखाए गए हैं बस उसके कारण दे रहा हूँ, और मुझे कुछ भी इसमें सही नहीं लगा। मेरे स्टूडियो में फिलहाल इतना ही। अगर आपने ये movie देखी तो भैया comment करके ज़रूर बताओ। जय हिंद, जय भारत।